चार बायर में से एक बायर जो होती वो common बायर होती है यानि वो इन तीनों से internally connect होती है बाकी जो होंगी यहाँ पर तीन बायर जो होंगी वो speed की बायर होंगी एक low की बायर होगी और एक medium की बायर होगी और एक high की बायर होगी और 3 पोर्ट होते हैं उन पे 123 लिखा होगा है तो इसका मतलब यह हो गया कि आपको लाइन देनी है यानि फेस देना है आपको उसके लाब आपको लो स्पीड मिलेगी टू पे मीडियम स्पीड और तरी पे आपको हाई स्पीड मिलेगी इसमें आपको देखो कैसे करना है connection मैं आपको बताता हूँ देखिए यहाँ पर जो एल आपको दिखाई दे रहे इस पर तो आल्रेडी आपको फेस की बायर लगानी होती है तो यह जो फेस की बायर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होगी यह पतली सी बायर यह है यहाँ पर इंटरनली कनेक्ट करके यहाँ पर पर आप जो बन है इसका बन बाला पॉइंट इस तरीके से इसमें डाल कर इस छेद में यहां पर डालेंगे आप और शेद में डालने के बाद इसको इस तरीके से यहां पर कनेक्ट कर देना है अब देखें यहां पर यह तो कनेक्ट हो गई है उसके बाद यहां पर आप शपेद जो बायर है आपकी यह बाइट वाली इस बाइट वाली बायर को यहां पर कनेक्ट कर देंगे इस तरीके से यह यहां पर कनेक्ट हो गई है उसके बाद यहा यहां पर connect कर दिया जाएगा तो यहां पर आपके यह तीन बायर के connection हो चुके है अब रहे गया आपका यह वाला बायर यह आपका common बायर है यह आपका नेक्षे करने के बाद अपकर ऑफर कोलर है वह उपके नेक्ष उंक्र पर कर देने के बाद आधे यहां पर कोलर है वह आपके रोटरी स्विछ से कनेक्ट हो जाए